Welcome to English Baba channel. Class 10th English first flight book से जो चैप्टर नंबर 2 है nelson mandela, आज हम करेंगे उसके question answer. तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो। आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया है और अभी तक मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको हमारे सारे नोटिफिकेशन मिल जाएं। चिल्ड्रन क्वेश्चन नंबर 1 है, where did the ceremonies take place? जब nelson mandela ने शपथ ली थी तो वो सेरेमनी कहां पे हुई थी? Can you name any public buildings in India that are made of sandstones? क्या आप ऐसी बिल्डिंग के नाम बता सकते हो इंडिया में जो सैंडस्टोन की बनी है? तो चिल्ड्रन फर्स्ट ऑफ ऑल हम इमेजेस से समझेंगे। जो nelson mandela हैं, जब वो प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने शपथ ली थी यूनियन बिल्डिंग्स जो कि प्रिटोरिया में है, और सैंडस्टोन से बनी हुई हमारे यहाँ जो बिल्डिंग है वो है रेड फोर्ट, जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है, और राष्ट्रपति भवन। अब इसी बात को इजी लैंग्वेज में अपनी लैंग्वेज में लिख देंगे। The ceremonies took place in the campus of the Union Buildings of Pretoria. जो ये जो सेरेमनीज हैं ये हुई थी यूनियन बिल्डिंग्स प्रिटोरिया में, साउथ अफ्रीका में। In India Rashtrapati Bhavan and Red Fort are buildings made of red stone. अब वो पूछ रहा है कि जो सैंडस्टोन्स की बनी हुई जो इमारतें हैं वो इंडिया में कौन-कौन सी हैं? कौन-कौन सी हैं? एक तो है रेड फोर्ट और दूसरा है हमारा Rashtrapati Bhavan. Next question, can you say how tenth May is an autumn day in South Africa? अब ये पूछ रहा है कि भैया जो 10 मई का दिन है वो ऑटम कैसे हो गया? ऑटम तो होता नहीं है। चिल्ड्रन, जब आप छोटे थे या हम भी छोटे थे तो हमने सुना होगा कि भैया जब यहाँ पे दिन होता है तो बहुत सारे कंट्रीज में रात होती है, जब यहाँ रात होती है तो बहुत सारे कंट्रीज में दिन होता है, ऐसी बात। अब ऐसा इसलिए होता है कि जो साउथ अफ्रीका है, as South Africa is in southern hemisphere, क्योंकि साउथ अफ्रीका साउथ में पड़ता है, सदर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है। जो मई है, मई का महीना है, falls in the autumn season, और यही रीजन है कि वहां पे मई के महीने में ऑटम सीजन होता है। दस tenth May is an autumn day. Next question, at the beginning of his speech Mandela mentions an extraordinary human disaster. जब मंडेला अपना स्पीच शुरू करते हैं, जब वो प्रेसिडेंट की शपथ ले रहे थे, तब वो एक बहुत बड़ी गलती की, ह्यूमन डिजास्टर की बात करते हैं। What does he mean by this? उनका क्या मतलब है, वो किसकी बात कर रहे हैं? What is the glorious human achievement? और बाद में वो एक बहुत अच्छी बात की, अच्छी बात करते हैं कि ह्यूमन अचीवमेंट क्या है। तो इसका आंसर है चिल्ड्रन, साउथ अफ्रीका के अंदर एक सिस्टम चल रहा था अपार्थाइड, जहां पे काले लोगों को इंफीरियर समझा जाता था और व्हाइट लोगों को सुपीरियर माना जाता था। कई जगह ऐसी एरिया बना दिए गए थे जहां पे केवल व्हाइट लोग जा सकते थे और ब्लैक लोग नहीं जा सकते। तो ये तो चीज गलत है। तो जब उन्होंने शपथ ली, उन्होंने कहा कि भैया ये हमारी बहुत बड़ी ह्यूमन डिजास्टर थी, लेकिन अब ग्लोरियस अचीवमेंट क्या है कि उन काले लोगों को जिनको कोई पूछता भी नहीं था, आज वो ही काला एक पर्सन इस देश का प्रेसिडेंट बना है। अब हम इस बात को अपनी लैंग्वेज में लिख देंगे।
By an extraordinary human disaster, Mandela refers to the practice of apartheid in South Africa, क्योंकि वहां पे अपार्थाइड वाला सिस्टम चल रहा था जिसमें काले लोगों पे अत्याचार किए जाते थे। During this there was a racial segregation based on colour and the black suffered. और इस सिस्टम में क्या होता था, काले लोगों को नीच समझा जाता था, नीचा समझा जाता था, जिसका खामियाजा भुगतना पड़ता था ब्लैक लोगों को। अब वो बात बता रहे हैं कि ग्लोरियस अचीवमेंट क्या है। The glorious human achievement is that a black person became the president of country. देख रहे हो यहाँ पे कि वही काले लोग जिनको कोई पूछता भी नहीं था, आज सिस्टम चेंज हो गया है, उसी काले पर्सन को आज उस देश का क्या बनाया गया है, प्रेसिडेंट बनाया गया है, ठीक है, जहां पे उन लोगों को ठीक से ट्रीट भी नहीं किया जाता था। Next, what does Mandela thank the international leaders for? जो मंडेला हैं वो इंटरनेशनल लीडर्स को thank you क्यों बोलते हैं, क्यों उनका धन्यवाद करते हैं? तो पहले हम इमेजेस से समझेंगे। जब मंडेला ने शपथ ली और वो पहली बार प्रेसिडेंट बने तो बहुत सारे इंटरनेशनल गेस्ट भी आए उन्हें बधाई देने के लिए। एक्चुअली हुआ ये था कि जब साउथ अफ्रीका के अंदर अपार्थाइड सिस्टम चल रहा था, बहुत सारे कंट्रीज ने अपने रिलेशन साउथ अफ्रीका से तोड़ लिए थे। लेकिन जब फाइनली साउथ अफ्रीका को अपनी गलती समझ में आई, जब उन्होंने अपार्थाइड सिस्टम को खत्म किया जिसमें काले लोगों को इंफीरियर समझा जाता था, तो वो सारे कंट्रीज और वो सारे मिनिस्टर जिन्होंने अपने रिलेशन तोड़ लिए थे वो दोबारा से साउथ अफ्रीका के साथ वापस आ गए। और इसी बात के लिए जो nelson mandela है वो उनको thank बोलते हैं कि हमने अपनी गलती सुधारी और आप लोग हमारे इस नई शुरुआत में हमारे साथ आए हो। तो देखो, the time apartheid system was going on in South Africa, many countries broke off their relationship with South Africa. जब अपार्थाइड सिस्टम चल रहा था, बहुत सारे कंट्रीज ने अपने रिलेशनशिप तोड़ लिए थे साउथ अफ्रीका से। But when this system finally came to an end and Mandela became the first black president of South Africa, all those countries leaders which earlier broke off their relationship with South Africa were present there in respect of Mandela. जब फाइनली वो सिस्टम खत्म हुआ कहां पे, साउथ अफ्रीका में, और जो वहां के, आ, nelson mandela थे जो कि एक ब्लैक पर्सन थे, जब वो प्रेसिडेंट बने तो फाइनली जो सारे कंट्रीज थे जिन्होंने अपने रिलेशन तोड़ लिए थे वो दोबारा से अपने रिलेशन उनसे मजबूत करने के लिए और nelson mandela को रेस्पेक्ट देने के लिए वो वहां पे आए। So Mandela thanks all of these international leaders और इसी बात के लिए वो उनको thank you बोलते हैं। चिल्ड्रन, अभी तक मेरे दोस्त इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो यार एक लाइक कर देना, बहुत मेहनत लगती है इस तरह का वीडियो आपके लिए बनाने के लिए। सो आई होप आपने वीडियो को लाइक कर दिया है।
What ideals does Mandela set for the future of South Africa? अब जब मंडेला कहते हैं कि भाई अब फ्यूचर में हम क्या करेंगे, क्या आइडियल सेट करते हैं, nelson mandela set the ideals of liberating people from poverty and suffering. वो कहते हैं अब कोई भी पर्सन गरीब नहीं होगा, कोई भी पर्सन अब सफर नहीं करेगा, काले गोरे का कोई भेद नहीं होगा। He also set the ideal for a society where there would be no discrimination based on gender or racial origin. और वो कहते हैं अब हम एक ऐसी सोसाइटी बनाएंगे जहां डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है कोई भेदभाव नहीं होगा, ना तो जेंडर के बेस पे मतलब लड़का लड़की के बेस पे, और ना ही रेशियल मतलब कलर के बेस पे, सब बराबर होंगे। Why did a large number of international leader attend the inauguration? What did it signify the triumph of? क्यों इतने सारे international leaders president, uh, nelson mandela की शपथ सेरेमनी में आए थे और इससे किस बात की जीत? ट्रायम्फ का मतलब होता है जीत हो। A large number of international leaders attended the inauguration to show that it was not just the victory of South Africa but whole world and whole humanity. भाई इसलिए आए थे ये सारे लीडर्स क्योंकि ये केवल साउथ अफ्रीका की जीत नहीं थी, ये पूरे संसार की जीत थी, ये पूरी ह्यूमैनिटी मतलब इंसानियत की जीत है। It signified the triumph. Triumph का मतलब होता है victory of good over ill, evil. और इस वाली बात से हमें पता चलता है कि ये एक अच्छाई की जीत है बुराई के ऊपर। What does Mandela mean when he says he is simply the sum of all those African patriots who had gone before him? जब मंडेला ये वाली बात कहते हैं कि मैं आज जो भी हूं, मेरे साथ जो लोग खड़े रहे, मैं उन सबका प्लस हूं, उन सबको मिलाकर आज हम अगर वो ना होते तो हम सफल ना होते, तो वो क्या कहना चाहते हैं? चिल्ड्रन, इस बात को समझने के लिए हम चलेंगे इस इमेजेस में। हम इंडियंस लोग हैं। अब यार भारत जो है गुलाम हुआ करता था 1947 से पहले ब्रिटिशर्स का। अब भारत को आजाद कराने में महात्मा गांधी, लाला लाजपत राय, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, सरोजिनी नायडू, ठीक है, बाबा भीमराव अंबेडकर, सब लोगों ने अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया। अगर मैं कहूं कि खाली महात्मा गांधी जी की वजह से, मैं कहूं खाली सुभाष चंद्र बोस जी की वजह से, तो तो नहीं है ना। तो सब लोगों ने अपना अपना कंट्रीब्यूशन दिया और तब जाके हम आजाद हुए। वो ही बात साउथ अफ्रीका के प्रेसिडेंट nelson mandela जब शपथ ले रहे हैं, ये कह रहे हैं कि जब मैं ये स्ट्रगल कर रहा था तो बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स ऐसे थे जिन्होंने अपनी जान की बाजी लगा दी और तब जाके हमें ये सफलता मिली है। तो आज मैं जो कुछ भी हूं उनकी बदौलत हूं। तो देखो, when Mandela says that he is simply the sum of all those African patriots, he says that this freedom they have got is not just the effort and sacrifice of one person. वो कह रहे हैं कि एक आदमी की वजह से नहीं है, खाली मेरी वजह से नहीं है।
But it is the result of joint efforts. ये तो सब लोगों का मिला के एफर्ट्स एंड सेक्रीफाइसेस हैं of all those South African patriot who even sacrifice their life for the country. यहां तक कि उन्होंने देश के लिए अपनी जान भी दे दी। Next, would you agree that the depths of oppression create heights of character? How does Mandela illustrate this? Can you add your own examples to this argument? अब मंडेला एक अजीब सी बात कहते हैं कि जब ऑपरेशन यानी अत्याचार होता है तो लोग निकल के सामने आते हैं, मतलब असली जो हाइट्स ऑफ कैरेक्टर है वो तब बिल्ड होती है। अब ये थोड़ा अजीब लगता है। चिल्ड्रन, इस चीज को समझेंगे हम यहां से। अच्छा मुझे ये बताओ, अगर हमारा देश ऑलरेडी आजाद होता, गुलाम ना होता, अंग्रेज हम पे अत्याचार ना कर रहे होते, तो क्या हम आज महात्मा गांधी जी को जानते? बोलो, क्या महात्मा गांधी को सत्याग्रह करने की जरूरत पड़ती? क्या आज हम सुभाष चंद्र बोस को जानते? क्या आज हम लाला लाज नहीं, वो लोग अपने काम में लगे रहते। तो क्योंकि हम गुलाम थे, क्योंकि हम पे अत्याचार हो रहे थे, तो ये जो ऑर्डिनरी पर्सन है ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बने और इन्होंने बीड़ा उठाया कि हम अपने देश को आजाद कराएंगे चाहे कुछ भी हो। तो तब जाके जो पर्सनैलिटी है वो निकल के आती है। तो वही वाली बात वो यहां पे कह रहे हैं कि I agree with the statement that depths of oppression create heights of character. Children, जहां मैंने रेड रेड लिखा है वो पूरा मैंने क्वेश्चन से उठाया। Nelson Mandela illustrates this by giving example of great heroes of South Africa who sacrificed their lives in long freedom struggle. Nelson Mandela इस बात को एग्जाम्पल के थ्रू, अ, एक्सप्लेन करते हैं कि जिन लीडर्स ने, जिन फ्रीडम फाइटर्स ने अपनी जान की बाजी लगा दी इस फ्रीडम के लिए, India is full of such examples. India में भी पूरी तरह से भरे पड़े हैं इस तरह के example. British continuous oppression made many ordinary person a brave hero. जिस तरह से ब्रिटिश हम लोगों पे अत्याचार कर रहे थे, तो उसी में से क्या हुआ, हम लोग जो ऑर्डिनरी लोग थे वही नेता बन के आए, महात्मा गांधी, सुभाष चंद्र बोस, लाल लाला लाजपत राय। और freedom fighters risk their life and finally we got freedom. हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स हैं उन्होंने अपनी जान की बाजी लगा दी और तब जाके हमें फ्रीडम मिली। क्योंकि इसमें एक और चीज पूछी गई थी, can you add your own example, क्या आप अपने खुद के भी एग्जाम्पल दे देते हो? तो हमने अपने कंट्री का एग्जाम्पल दे दिया। How did Mandela's understanding of freedom change with age and experience? Mandela की जो समझ थी फ्रीडम को लेके वो एज के साथ और एक्सपीरियंस के साथ बदल कैसे गई? As a child Mandela used to believe that he was free. जब वो बच्चा था तो वो ये सोचता था कि भाई मैं तो आजाद हूं। But when he grew up he understood the system prevailing in South Africa. लेकिन जैसे ही वो बड़े हुए उनको समझ में आया कि भाई साहब यहाँ तो बड़ा उल्टा सिस्टम चल रहा है। Where white people were considered superiors, जहां सफेद लोगों को तो सुपीरियर माना जाता था। Gradually he understood that it was not just his freedom which was being curtailed but of every black person of the nation. और बहुत जल्दी ही उन्हें ये वाली बात समझ में आ गई कि ये केवल उनके लिए साथ नहीं हो रहा, जितने भी काले लोग हैं उनके देश में उन सबके साथ ये अत्याचार हो रहा है।
How did Mandela's hunger for freedom change his life? Mandela ने जो हंगर थी, भूख थी कि मैं अपने देश को आजाद करा के रहूंगा इस सिस्टम से, उनके जीवन कैसे बदल गया इस बात से। Mandela realized that it was not just his freedom that was being curtailed, but the freedom of all blacks. जब मंडेला को यह रियलाइज हुआ कि मे, खाली मेरी फ्रीडम कर्टेल नहीं हुई, सारे लोगों की फ्रीडम छीनी गई है जो ब्लैक हैं, इस बात से उनका जो पूरा जो एटीट्यूड है बदल गया। This change the fearful man to fearless rebel. एक आदमी जो बहुत डरा डर डर के रहता था समाज में, वो अब फियरलेस बन गया, निडर बागी बन गया। He sacrificed the comforts of a family. उसने अपना घर बार छोड़ दिया। He joined African National Congress. उन्होंने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस ज्वाइन कर ली। And this changed him from a frightened young man into a bold one. और इस तरह से एक डरपोक सा इंसान जो है एक बोल्ड इंसान बन गया। चिल्ड्रन, इस लास्ट क्वेश्चन का आंसर आप मुझे दोगे कमेंट सेक्शन में। देखते हैं कितने बच्चे राइट आंसर देते हैं। Which party did Mandela join? Indian National Congress, African National Congress, National African Party या डी? आप अपना आंसर दे सकते हो ए, बी, सी या डी। सो आई होप मेरा ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.